ਅੱਜ ਜਾਨ ਨੀ ਮੈਂ ਜਾਣ ਤੈਨੂੰ ਦੇਣਾ, ਗੱਲ ਸੰਗ ਵਾਲੀ ਸਾਰੀ ਮੈਂ ਮਿਟਾ ਦੇਣੀ ਆ। ਫੋਟੋ ਦਿਲ ਦੇ ਕੋਨੇ 'ਚ ਜੋ ਲੁਕਾ ਕੇ ਸੀ ਮੈਂ ਰੱਖੀ, ਅੱਜ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਖੜਾ ਦੇਣੀ ਆ। ਤੱਕਦਾ ਹੀ ਜਾਵਾਂ, ਇੰਨਾ ਤੈਨੂੰ ਚਾਹਾਂ, ਨਜ਼ਰਾਂ ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਨਾ ਹਟਾਵਾਂ ਮੈਂ। ਤੇਰਾ ਇੰਜ ਸ਼ਰਮਾਉਣਾ, ਅੱਖਾਂ ਨੂੰ ਝੁਕਾਉਣਾ, ਤੈਨੂੰ ਵੇਖਦਾ ਹੀ ਥਾਂ ਮਰ ਜਾਵਾਂ ਮੈਂ। ਕਿੰਨਾ ਚਿਰ ਤੈਨੂੰ ਦਿਲ 'ਚ ਲੁਕਾ ਕੇ ਰੱਖਿਆ, ਕਿਤੇ ਵੱਖ ਨਾ ਹੋ ਜਾਵੇਂ ਮੈਥੋਂ ਤੂੰ। ਤੈਨੂੰ ਸਾਹਾਂ ਦੀ ਲੜੀ 'ਚ ਮੈਂ ਪਰੋ ਕੇ ਰੱਖਿਆ, ਕਿਤੇ ਸਾਹਾਂ ਤੋਂ ਨਾ ਹੋ ਜਾਵੇਂ ਤੂੰ ਦੂਰ। ਮੈਂ ਵੀ ਸੰਗਦਾ, ਤੂੰ ਵੀ ਸੰਗਦੀ, ਕਿਵੇਂ ਬੁੱਲਾਂ ਤੋਂ ਕਹਾਵਾਂ ਜੋ ਮੈਂ ਚਾਹਾਂ ਤੂੰ ਵੀ ਮੰਗਦੀ, ਜਿੰਦ ਨਾ ਤੇਰੇ ਲਾਵਾਂ। ਕਿੰਨਾ ਚਿਰ ਤੈਨੂੰ ਦਿਲ 'ਚ ਲੁਕਾ ਕੇ ਰੱਖਿਆ, ਕਿੰਨਾ ਚਿਰ ਤੈਨੂੰ ਦਿਲ 'ਚ ਲੁਕਾ ਕੇ ਰੱਖਿਆ।
Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ ये वाला beautiful stunning makeup look share करने वाली हूँ, जो कि ना मैंने आज बहुत ही you know professionally करने की कोशिश की है। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले आपने फेस वॉश कर लेना है। हर बार मैं ये रिपीट करती हूँ and it's very important step. तो उसके बाद हम अप्लाई करेंगे सिरम। यहाँ पे मैंने twenty percent vitamin C face serum लिया है डॉट एंड की का, जो कि एक freshly made vitamin C serum है, जो आपकी जितनी भी डलनेस है स्किन के ऊपर, ब्लेमिशेज है, एक्ने मार्क्स हैं, स्पॉट्स हैं, स्कार्स हैं, you know, उसको लाइट करने में हेल्प करता है, ब्राइट स्किन को करने में हेल्प करता है। अगर आपको ब्राइट स्किन चाहिए इस गर्मियों के मौसम में, डेफिनेटली आप ये कॉम्बो ट्राई कर सकते हो, जैसे कि ये डॉट एंड की का vitamin C and E moisturiser and ये सीरम का कॉम्बो। अभी मैंने मॉइस्चराइज़र जो है ब्रश के साथ इसलिए अप्लाई किया है, स्टिपलिंग ब्रश के साथ, बिकॉज मैंने जो नेल्स लगाए ना वो बहुत ही एजी एंड बहुत ही पॉइंटेड से थे। सो मुझे था कि मेरे नेल्स गंदे ना हो जाएं। So as you can see, okay. उसके बाद मैंने मॉइस्चराइज़र को अच्छे से मसाज कर रही हूँ अपनी स्किन में। सीरम सबसे पहले लगाया जाता है फेस वॉश करने के बाद, और उसके बाद हम मॉइस्चराइज़र लगाते हैं। यहाँ पे मैं लेंसेज पहन रही हूँ, ये है फ्रेश लुक ब्रांड के, जी हाँ। उसके बाद हमारी स्किन प्रेप हो गई है। यहाँ पे मैं स्ट्रोब क्रीम लगा रही हूँ and this is from MAC, और ये पिंक लाइट शेड में है। पिंक लाइट इसलिए मैंने लगाया है यहाँ पे शेड बिकॉज जो मैंने सूट पहना हुआ ना थोड़ा पर्पल टोन में था, तो मुझे लगा कि मैं ये पिंक टोन में लगाती हूँ एंड काफ़ी अच्छी स्ट्रोब क्रीम है। और उसके बाद एल्फ का यहाँ पे पोरलेस पट्टी प्राइमर लिया है मैंने, जो कि पोर्स को बहुत अच्छे से फिल करता है, बहुत स्मूथ करता है स्किन को, बट एज सच इतना लॉन्ग लास्टिंग नहीं है ऑयली स्किन के लिए, बट स्किन को स्मूथ बना देता है, बट इतना लॉन्ग लास्टिंग नहीं है, ये मैं कहना चाहूँगी। उसके बाद मैंने लिया है फेस फॉरवर्ड करेक्टर स्टिक, ये शुगर की ऑनवर्ड ऑरेंज, और आज ना मैंने थोड़ा ज़्यादा ही लगा लिया, आई डोंट नो वाई, पता नहीं क्यों फ्लो फ्लो में थोड़ा ज़्यादा ही लग गया ऑरेंज करेक्टर बट कोई बात नहीं, जहाँ जहाँ पे पिगमेंटेशन होती है, वहाँ पे हमें ऑरेंज करेक्टर लगाना चाहिए। अगर नहीं लगाओगे, आपका फेस बहुत ऐशी हो जाता है, जैसे कि यहाँ पे लाइट चली गई है। बट फिर मैंने वेट किया, जब तक मैंने ये ऑरेंज करेक्टर को ब्लेंड किया ना, तब तक मेरी लाइट आ गई थी लकीली वरना मुझे सब कुछ फिर से रिमूव करना पड़ता। ओके जी लाइट आ चुकी है और यहाँ पे ना मैं एक ब्यूटी ब्लेंडर लेके, इसको डैम ब्यूटी ब्लेंडर लेके ना मैंने थोड़ा कम किया था ऑरेंज करेक्टर को। ओके ऑरेंज करेक्टर लगाना बहुत ज़रूरी है, अगर अदरवाइज़ आपका फाउंडेशन ऐशी हो जाएगा, जैसे मर्जी आप अच्छा फाउंडेशन लगा लो। तो यहाँ पे ना मैंने लिए हैं दो फाउंडेशन उसका कारण भी मैं बताऊँगी क्यों। नायका का लिया है मैंने ये स्किन जीनियस फाउंडेशन जिसमें मेरा शेड है टॉफ़ी एंड फिर मैंने ना इसको डॉट डॉट करके पहले अप्लाई कर लिया। एज you can see ये थोड़ा सा ना ऑरेंजिश और ज़्यादा ये येलो टोन में था फाउंडेशन और ये थोड़ा सा ऐसे न्यूट्रल टोन में था जो निक्स वाला था। तो दोनों को मैंने थोड़ा सा मिक्स करके ना थोड़ा मिक्स मैच करने की कोशिश की है। How ever blend करने के बाद थोड़ा सा लग ही रहा था अभी भी कि येलो टोन में but that's completely fine yellow tone में होता है तो चल जाता है अदरवाइज़ बहुत ही बुरा लगता है। और जो ये नेक्स्ट का है ना total control pro drop foundation ये अभी फ़र्स्ट टाइम ही मैंने यूज़ किया था कैरमल शेड था इसमें। और ये ब्यूटी ब्लेंडर मैंने लिया है, ये एल्फ कॉस्मेटिक्स का as you guys already know अगर आप मेरे को पहले से you know follow करते हो तो ये मेरा फेवरेट ब्लेंडर है। ओके जी, मिलानी का कंसीलर लिया है वार्म टैन शेड में एंड जैसे कि आप देख सकते हैं, ये ये जो शेड है, वो कम्प्लीटली मेरी स्किन के साथ मैच हो जाता है जब मैं इसको ब्लेंड करती हूँ। बहुत ही beautiful you know yellow undertone का ये कंसीलर है full coverage concealer long lasting makeup करना है ना, अगर आपको किसी वेडिंग को अटेंड करना है you know आप मतलब as a wedding guest attend करने वाले कोई फ़ंक्शन कोई लॉन्ग लास्टिंग वाला मेकअप चाहिए तो आपको ना ये वाला कंसीलर ज़रूर से ट्राई करना चाहिए। मतलब आपको ये है कि मुझे अच्छा कंसीलर चाहिए, मुझे एक बार में पैसे इन्वेस्ट करने हैं, लेकिन प्रोडक्ट मतलब टॉप नोच क्वालिटी का होनी चाहिए। तो फिर डेफिनेटली आपको ये मिलानी का कंसीलर ट्राई करना चाहिए। एक तो कवरेज बड़ी सही है लॉन्ग लास्टिंग है and you know self settled जो कंसीलर्स होते हैं ना, वो कंसीलर है ये। अब ना थोड़ा हाईलाइटिंग चाहिए था मुझे तो फिर मैंने अपना एक और जेम निकाला हिडन जेम ये शुगर का मैजिक वॉन्ड वाटरप्रूफ कंसीलर है एंड थर्टी चोको चीनो जो जो चोको सीनो या चोको चीनो, ये वाला जो शेड है ना काफ़ी अच्छा हाईलाइटिंग शेड है। एंड अगेन ये जब इसको आप ब्लेंड करते हो ना again this is a very you know beautiful full coverage concealer जो सेल्फ सेटल्ड कंसीलर है। इसको ब्लेंड कर लोगे ना पाउडर के साथ, नहीं भी अगर आप सेट करते हो, अगर आपकी मान लीजिए नॉर्मल टू ड्राई स्किन है, तभी आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। और ये कंसीलर इतने लॉन्ग लास्टिंग है, आपको एयर ब्रश फिनिश मिलती है। एयर ऐसे लगता है कि मतलब कोई बड़ा ही एफर्ट डाल के आपने you know makeup किया है। जब आप फाइनल लुक देखोगे ना मतलब आपको तब पता चलेगा।
लॉरियल का यहाँ पे मैंने कॉम्पैक्ट लिया है और ये ऑयल किलर कॉम्पैक्ट है लॉरियल पेरिस का। आजकल मुझे काफ़ी पसंद आ रहा है ये। और अगेन ये भी ना इसके साथ मैं पूरे फेस को पैक कर लूँगी। जब फाउंडेशन कंसीलर्स लगा लो तो भाई उसके साथ कॉम्पैक्ट के साथ ना अच्छे से पैक करो ताकि जितना आपकी ऑयली स्किन है ना वो वहीं पे सेटल्ड हो जाए जो आपने क्रीम प्रोडक्ट्स लगाए हैं, जैसे कि फाउंडेशन कंसीलर्स है ना। अगर आप क्रीम ब्लश लगाते हो तो पहले क्रीम ब्लश लगाओगे, बाद में सेट करोगे, लेकिन आज मैंने क्रीम ब्लश नहीं लगाया। सुपर ब्रॉन्जर लिया है मैंने रेवोल्यूशन का and this is my favourite. Affordable तो है ही, उसी के साथ इसकी जो पिगमेंटेशन है वो तो बहुत ही सही है। ब्लेंड बहुत अच्छे से होता है, वो बोलते हैं ना जैसे ब्लेंड्स लाइक ड्रीम, तो डेफिनेटली वैसा ही होता है। और एकदम मतलब बिगिनर तो आसानी से काम कर लेगा। बहुत सारे बिगिनर्स को you know ये कॉन्टोरिंग एंड ये ब्रॉन्जिंग का चक्कर समझ नहीं आता है, बट अगर ये यूज़ करोगे तो आपको बॉदर ही नहीं करना पड़ेगा। लाइक आपको डिश डिश करके अप्लाई किया एंड ब्लेंड किया and you are good to go, और बस सीमलेसली ब्लेंड हो जाते हैं सब चीज़ें। और या इसके साथ आपके फेस को डायमेंशन मिलती है भाई ब्रॉन्जिंग करने के साथ, और फेस फीचर्स काफ़ी इन्हेंस्ड हो जाते हैं। आज हम ब्लश यूज़ करेंगे के ब्यूटी का matte blush, soft nude shade है ये, एंड इसको थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में अप्लाई करूँगी। और आज ना मैं फुलर फुलर सी लुक नहीं मतलब करने वाली हूँ, फुलर नहीं अप्लाई करूँगी। आज मैं थोड़ा सा ऐसे you know वो क्या है इंस्टाग्राम स्टाइल में थोड़ा सा अपलिफ्ट करने के लिए ऐसे अप्लाई करूँगी। और जैसे आप देख सकते हैं मतलब एकदम ऊपर की तरफ लेके जा रही हूँ मैं। अगेन थोड़ा ज़्यादा लगाया है इसलिए क्योंकि जो पाउडर ब्लशेज होते हैं ना एंड जो ब्लश होता है सबसे पहले आपका फेड अवे होता है, तो फेड आउट होता है। तो इसलिए मुझे ना था कि मैंने आज क्रीम ब्लश भी नहीं लगाया, मतलब यूजली मैं क्रीम ब्लश लगाती हूँ, उसके ऊपर मैं you know buildup कर लेती हूँ पाउडर ब्लश को, बट आज मैंने सिर्फ पाउडर ब्लश लगाया और काफ़ी ज़्यादा लगाया और काफ़ी ब्यूटीफुल शेड है। अभी हम स्टार ऑफ द शो ये मैक का लूँगी soft and gentle highlighter, and definitely एक ये वर्थ परचेजिंग है, इन्वेस्टमेंट है हाईलाइटर के लवर के लिए, because ये है तो महंगा लेकिन टोटली वर्थ बाइंग है। थ्री थाउजेंड समथिंग का आता है भाई, मतलब सच में बहुत महंगे हैं मैक के प्रोडक्ट्स, बट हाँ quality is like so good. तो ये आप देख सकते हैं जितना इसको आप ब्लेंड करते जाओगे ना इस हाईलाइटर को, उतना ही आपकी स्किन में ये मेल्ट होता जाता है। लाइक लिटरली ऐसे फील होता है कि आपकी स्किन ग्लो कर रही है। समझ रहे हो मेरी बात? में जितना आप ब्रश को एक बार अप्लाई कर लिया you know, तो उसके बाद जब इसको ब्लेंड ब्रश के साथ करी जाओगे करी जाओगे उतना ही ये ग्लो मतलब आपकी स्किन के ऊपर ऐसे रिफ्लेक्शन आती है, ऐसे सॉफ्ट ऐसे जेंटल सा दिखता है। और या totally totally worth buying product MAC से। अगर आपको लेना है कोई अच्छा प्रोडक्ट, मतलब हाईलाइटर के लवर हो आप लाइक मी, तो आप ये वाला हाईलाइटर ज़रूर से लेना। अगर आप लाइक बड़े ओकेजन्स के लिए अपनी मेकअप किट बना रहे हो, you know आपको एक कि मैं इन्वेस्टमेंट करूँ, डेफिनेटली ये वैसा प्रोडक्ट है।
एक फ्लफ़ी ब्रश लेके, ये मार्स का बाय the way brush है, डेफिनेटली ये मार्स की भी जो ये ब्रश सेट है, definitely total purchasing is worth worth buying. Revolution का मैट फिक्स यहाँ पे मैंने सेटिंग स्प्रे लिया है और ये ऑयल को कंट्रोल करता है, ठीक है। और सेटिंग स्प्रे हमेशा अपनी स्किन टाइप के अकॉर्डिंगली लेना चाहिए, जैसे कि ये ऑयल को कंट्रोल करेगा तो मेरा मेकअप लॉन्ग लास्टिंग बनेगा, यहाँ से उधर नहीं जाएगा। एल्फ की ब्राउ डिफाइनर लेके आईब्राउज को पहले कॉम्ब करूँगी स्पूली के साथ, वो इसलिए कि जो फाउंडेशन पाउडर कुछ भी है तो वो निकल जाएगा। उसके बाद हम अपने ब्राउज को अच्छे से, मतलब अच्छे से फिल कर लेंगे। एंड स्पार्स एरिया जो होते हैं ना उनको अच्छे से फिल करो, ओवरडन मत करो। जो बॉर्डर लाइंस होती हैं उनको ड्रॉ करो, और वो भी इतना इतना जितने आपकी नेचुरल ग्रोथ है, कभी ओवर द टॉप ना जाओ, फिर वो फेक लुक दिखाता है ऐसे। उसके बाद हुडा ब्यूटी की Mercury retrograde eye shadow palette लेंगे एंड इसमें से ये डार्क पर्पल शेड लेके, जो कम्प्लीटली मैच था मेरे इसके you know मेरे सूट के साथ जो शेड था, उसको आउटर we पे मैंने अप्लाई किया, आउटर कॉर्नर पे। फिर मैंने वो पिंक सा शेड लेके और उसको ऐसे ब्लेंड कर लिया, you know क्या बोलते हैं, क्रीज लाइन को ब्लेंड कर लिया ताकि एकदम मर्ज्ड सी लुक मिले, एज you can see. और ये मैं मार्स के ही you know I palette में से यूज़ कर रही हूँ ब्रश सेट। और अब फिर ये न्यूड सा पिंक शेड लेके पर्पल टोन में लेके इसको मैं इनर कॉर्नर पे अप्लाई कर रही हूँ। उसके बाद हम ये लेंगे ग्लिटर फ्लेक्स। ये मैंने ना फ्लिपकार्ट से सेट परचेज़ किया था, दो सौ ढाई सौ में मिल गया था और उसमें काफ़ी सारे शेड्स आपको मिल जाते हैं। ये पैक का sparkly destruction glue glitter glue लेके इसको मैं अप्लाई करूँगी। पहले फैला लूँगी और पहले एक ही साइड पे लगाना, यूजली मैं दोनों साइड पे लगा लेती थी, तब तक मेरा दूसरा वाला सूख जाता था। तो पहले मैं एक साइड पे लगाऊँगी एंड फिर हम इन ग्लिटर फ्लेक्स को ना वहाँ पे स्टिक कर लेंगे, ठीक है। जैसे ब्रश के साथ ही जिसके साथ मैंने ग्लू को फैलाया था ना, क्योंकि इसमें हल्की सी ग्लू थी तो ये पिक कर रहा था बड़े अच्छे से फ्लेक्स। और ये जो फ्लेक्स है ना, अगर आपके you know dust of मतलब हो भी जाते हैं, गिर भी जाते हैं, फॉल आउट हो जाता है, तो रिमूव हो जाते हैं ईजिली, क्योंकि बहुत बारीक नहीं है ये। अगेन थोड़ा सा मैंने ना नीट किया है अपने आई लुक को, और फिर से वही same purple dark purple shade लेके मैंने अपनी लोअर लैश लाइन को आ, करेंगे हम अप्लाई करेंगे वहाँ पे, और आउटर कॉर्नर से लेके वन थर्ड तक, इनर वन थर्ड तक अप्लाई करूँगी। फिर मैंने पिंक शेड लेके सेम जो मैंने ऊपर किया था वही नीचे कर रही हूँ, ताकि एकदम सीमलेस लगे, सेम लगे, I look हमारी कंप्लीट लगे, हाफ ना लगे, ऐसे लगे ऊपर की तरफ बहुत कुछ किया नीचे कुछ भी नहीं किया। मार्स का फिर मैंने लिया है आईलाइनर, पेन पेन आईलाइनर है, और ये आईलाइनर की अब मैं बहुत बड़ी फ़ैन नहीं रही हूँ जब से मैंने स्विस ब्यूटी का यूज़ किया है, because उसकी टिप बहुत फाइन है, बहुत ही शार्प है। इसको मैं जब अप्लाई करती हूँ जब थोड़ा मुझे मोटा मोटा आईलाइनर अप्लाई करना होता है, ठीक है, बट ये ईजिली अप्लाई हो जाता है। अगेन हम लेंगे अपना सॉफ्ट एंड जेंटल हाईलाइटर और इसको मैं अपने इनर कॉर्नर्स पे अप्लाई करूँगी।
और उसके बाद अपने आईब्रोज के, आईब्रो बोन के ऊपर क्या बोलते हैं, मैं भूल ही गई हूँ। ओके जी, अब हम लैश को कर्ल्स कर लेंगे। आई लैशेज़ को कर्ल किया है, फिर मैं ये ही मेरे हाथ में मस्कारा आ ही जा रहा है बार बार, क्योंकि यही पड़ा रहता है पास में मेरे। तो चलिए कोई बात नहीं, अच्छा मस्कारा है, इसको मैं यूज़ कर लूँगी, अच्छे से आई लैशेज़ को कोट करूँगी। ऊपर की तरफ मैंने ज़्यादा नहीं किया, नीचे की तरफ ज़्यादा किया, क्योंकि ऊपर तो एनीवे मुझे फॉल्स आई लैशेज़ लगानी ही थी। और फॉल्स आई लैशेज़ लगाने से पहले ना मैं यहाँ पे ये अप्लाई करूँगी, ये एग्जेजरेट रिमेल लंदन का वाइट कलर का क्रीम कलर का कोल, काजल बोलते हैं, क्या बोलते हैं इसको, तो इसको मैं अप्लाई करूँगी। इसके साथ ना एकदम आपकी आईज़ बड़ी बड़ी दिखनी शुरू हो जाती है, बिकॉज डार्क शेड जब हम यूज़ करते हैं ना तो आईज़ आपकी ना छोटी छोटी सी लगती है। तो अगर वाइट काजल यूज़ कर लोगे तो आपकी आईज़ बड़ी लगेंगी एंड मेकअप लुक जो होता है ना, आई लुक और भी इन्हेंस्ड लगती है। फॉल्स आई लैशेज़ लगा ली है भाई हमने यहाँ पे मैग्नेटिक आई लैशेज़, और उसके बाद हम अप्लाई करेंगे लिप लाइनर, इनसाइड का super lip liner home girl इसमें मेरा शेड है। एंड इसको मैं अच्छे से लिप्स को लाइन करूँगी। लिप्स को ओवरलाइन कर सकते हो, ठीक है, और वो भी बड़े ध्यान से, ठीक है। और उसके बाद हम लेंगे लिपस्टिक, लिक्विड रेट्रोमैट लिक्विड लिपस्टिक है ये मैक की, एंड ये शेड है टॉप्ड विद ब्रांडी, मेरा फेवरेट शेड है और किसी भी स्किन टाइप को सूट करता है, स्पेशली जो हमारी ब्राउन स्किन टोन है ना, इंडियन स्किन टोन, उनको तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है उनके ऊपर। सो या इसी तरह से एडिटिंग के साथ हमने अपना मेकअप कर लिया है कंप्लीट। और आई होप आप लोगों को मेरा ये ब्यूटीफुल सा थोबड़ा बहुत पसंद आ रहा होगा, मेरा ये लुक बहुत पसंद आ रहा है। सो, वीडियो अच्छी लगी है, हेल्पफुल लगी है, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना। अगर ईद के ऊपर, वैसे तो कल ईद है, आप क्रिएट कर सकते हो। एंड बाय द वे जो लोग ईद मनाते हैं उन सबको ईद मुबारक मेरी तरफ से। एंड वेडिंग गेस्ट के तौर पे भी इस मेकअप को ले सकते हैं। बाय बाय, म्यूज़िक चलाना है मुझे। सो या bye bye, take care, love you so much.
Photo ਦਿਲ ਦੇ ਕੋਨੇ 'ਚ ਜੋ ਲੁਕਾ ਕੇ ਸੀ ਮੈਂ ਰੱਖੀ ਅੱਜ, ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਖੜਾ ਦੇਣੀ ਆ। ਤੱਕਦਾ ਹੀ ਜਾਵਾਂ, ਇੰਨਾ ਤੈਨੂੰ ਚਾਹਾਂ, ਨਜ਼ਰਾਂ ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਨਾ ਹਟਾਵਾਂ ਮੈਂ। ਤੇਰਾ ਇੰਜ ਸ਼ਰਮਾਉਣਾ, ਅੱਖਾਂ ਨੂੰ ਝੁਕਾਉਣਾ, ਤੈਨੂੰ ਵੇਖਦਾ ਹੀ ਥਾਂ ਮਰ ਜਾਵਾਂ ਮੈਂ। ਕਿੰਨਾ ਚਿਰ ਤੈਨੂੰ ਦਿਲ 'ਚ ਲੁਕਾ ਕੇ ਰੱਖਿਆ, ਕਿਤੇ ਵੱਖ ਨਾ ਹੋ ਜਾਵੇਂ ਮੈਥੋਂ ਤੂੰ। ਤੈਨੂੰ ਸਾਹਾਂ ਦੀ ਲੜੀ 'ਚ ਮੈਂ ਪਰੋ ਕੇ ਰੱਖਿਆ, ਕਿਤੇ ਸਾਹਾਂ ਤੋਂ ਨਾ ਹੋ ਜਾਵੇਂ ਤੂੰ ਦੂਰ। ਮੈਂ ਵੀ ਸੰਗਦਾ, ਤੂੰ ਵੀ ਸੰਗਦੀ, ਕਿਵੇਂ ਬੁੱਲਾਂ ਤੋਂ ਕਹਾਵਾਂ। ਜੋ ਮੈਂ ਚਾਹਾਂ ਤੂੰ ਵੀ ਮੰਗਦੀ, ਜਿੰਦ ਨਾ ਤੇਰੇ ਲਾਵਾਂ। ਕਿੰਨਾ ਚਿਰ ਤੈਨੂੰ ਦਿਲ 'ਚ ਲੁਕਾ ਕੇ ਰੱਖਿਆ, ਕਿੰਨਾ ਚਿਰ ਤੈਨੂੰ ਦਿਲ 'ਚ ਲੁਕਾ ਕੇ ਰੱਖਿਆ।